ओ आहे गुरू साहिब जीयो सलोक महला दू जा किस ही कोई कोई मन्ज ने मानी एक तूं किस ही कोई कोई मन्ज ने मानी एक तूं क्यों ना मरी जैरोए जान लग चितना याव ही महला दू जा जां सुख तां शहुरावेयो दुख पी समालेयो ए नानक कह सियानिये यों कंत मिलावा हो ए पावडी आओं क्या सालाही किर्म जन्त वडी तिरी वडी आई तू अगम दयाल अगम है आप लह मिलाई मैं तुझ बिन बेली को नहीं तू अंत सखाई जो तेरी शरनागती तिन लह चडाई नानक वे परवा है तिस दिल ना तमाई जो तेरी शरनागती तिन लह चडाई नानक वे परवा है तिस दिल ना तमाई वाहि गुरू जी का खलसा वाहि गुरू जी की फत्थ जुगो जुगटल तन तन गुरू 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 साहिब जी गुरू पाद्शाजी दी अपार बक्षिश शाम समें सत्संगतियां कडियां से माण रहे हैं लड़ी वार गुरू बानी व्याख्या विच सुही की वार गुरू अमर्दास साब जी दा पावन संदेश असी विचार दे हां ये पावन रचना अपने मुकाम नो छू रही है समापन हो रहे है दा इस पावन रचनादा सोही की वार दा वी नमबर पावडी जो की लास्ट पावडी है तो देना लग दे सलोक का अंदा पाठ आप सर्वन कर रहे हैं से बीते कल पहला सलोक विचार रहा सीगा कि किसी कोई कोई मंज नमानी कि तो क्यों नमरी जैरोए जानक चितना आवही अज जो सेकंड नमबर सलोक है उत तो विचार अगे तो रहांगे नाली समापने आप आवडी दिव्या क्या होएगी गुरू अंगद महराज दूसरे नानक जो बचन कह रहे ने महला दूजा जान सुक तांशहुरावे ओ दुख पी समाले ओ जान सुक तांशहुरावे ओ जीवन दियां वैसे ते आप अपने तरीके दिनाल एक्सपोनेशन हो सक दिया है but in a very universal manners we all face at least two type of conditions in our lives one which provides us very comfort to us second where we feel very uncomfortable जिड़ाव कमफर्ट ते अनकमफर्ट या उस्ती व्याख्या साथी दुनिया जो सुक दे दुख है जदो बंदा situations oh the accordingly चल दिया ने वो कमफर्ट फील करदा है कि हून ठीक है as I have planned, as I have thought things are going in same direction I don't have much resistance from anywhere I don't have any hurdles my wishes are fulfilling on my pace everything is according to my plans so that means sokh जिथे इसब कुछ इस तरह नहीं चलदा then I have very uncomfortable situation ओद ज़िछ फिर बंदा दुख मसूस करदा है ए जीवन दा पर संग है मतलब this is the explanation of life तो गुरु बंदा जी बयान करदे दे अंदर हुनदा की या है कि जदो comfort feel करदा है अपने अंदर नो संभालन वास्ते कुछ choices बंदा या कुछ खास किसम दे करम उन्हें नो तरजी देना है जिवें बहुतायत सुख दी अवस्था देवेच जदो बहुत बंदा comfortable हुए उद्जे वेख्या गया उद्जे हंकार बाद जाना है जो क्यों नो पता ही नहीं कि कोई चीज अंकमफरटेबल भी हो सक दिये failure भी हो सक दाया किसे किसम देना को wishes fulfill भी नहीं होन गया so उन लगदा सब कुछ हराईयस everything is going according to actually my wishes अहंकार बाता है क्या गया कि जे literature दे words which मैं कहां तो कि इंदेने कि हंकार versus निरंकार जिथे हंकार दी आमद होएगी उथे निरंकार दी होंद कटेगी बंदे नो पुल जाएगा सर जनहार सत नाम शरी वाहिगरो बंदा नहीं आहसास करेगा उदा सुख दी अवस्था देवेच्च बंदा एक ते करतार बलो इस रूबे टुटदाया क्योंकि हंकार दी जाफेदारी हो रही है दूसरा when one is able to attain maintain or enjoy the comfort situations that time definitely the connections भी जादा होंगे friendship भी जादा होएगी तो होजा circle भी होएगा गुरु सब के दिस सुख मैं आन बहुत मिल बैठ रहत चहूं दिस घेरे फिर चारो दिशामा जो कि रापा के रख दे बंदे लगता दुनिया ही मेला महफल असल देच मगर जिवें सिच्वेशन पल्ट दी है फिर पता लगता है ओहो इनने चुद कोई संगी नहीं कोई साथी नहीं का जिन गुरु साब ने क्या बिपत परी सब हूं संग चाड़ेो जिवें थोड़ी जी बिपता बनी सारे संगी साथ थी बिल कुलोस से वक तक खाँ फेर गए लगाओ हो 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 है ते कला आया बचन पहला है ना किसी कोई कोई मंज नमानी एक तूँ दे गुरु सब भी बियान कर दे कि पले बंदे जो तो साथी सजन मितर सोहिर्द चूज करना है बड़े त्यान नाल चूज कर ऐसा नहों किसे पले खेच रह जाएं जो मैं होर बचन नसी ले लिए लिए नाल गुरु बंसाभ महराच यादी व्याक्या चासी कुछ होर चीज़ ना देखिए जो मैं जो कि आप बिपत परी सब हूं संग छाड़े हो साथी आम दुनिया ची क्या जाना है कि रबा सोख दहीं सोख बनाई रखी ते सोखी रहे हमेशा हलां कि एकदी होएगा नहीं सुख दुख दोईदर कपड़े इदे दर्दे बस्तर ने एक पाया है दुझा पहरे नवस्ते त्यार हो रहे है जे दूसरा पहरे नवस्ते त्यार हो रहे है ते डेफिनिटली एड़ा कोल है ये छुटक जाएगा साथी दुनिया ची विचलता जड़ी है विचलित हो जाना मतलब पैनिक होके कबरा जाना वो तहां होंदा है जो तो बंदा दुख दी अवस्ताच होए तो उन लगदा है कि यह ने मेरा साथ नहीं चड़ना हलांकि ना रात सदा रहनी है ना दिन सदा रहना है ना तुप सदा रहनी है ना च्छां सदा रहनी है ना सुक सदार्यन है ना दुख सदार्यन है दो में ही ईप्टर मीरमेश। चैड़ा है přेज़ हुए ओर चेंज हुँ देन। इही मदर निचर दा All Messiah है इस रूप देविच। खैर रहिम जी तैका दोहा है एकसर सी बात कर देया। कि इंदे ने की लोग कि आम करके अ एंदे बिपता बड़ी मारी चीज है बिपता ना आवे, मसीबत ना आवे मुश्कल ना आवे रहेम जी कही इंदे नई हवकिक्ऴत है है थोड़ी बहुटी विपता सारे आं थैनाँ आई इटिया रहिमन बेपतन हूं भली जो थोरे दिन होए लमी ते ना हौए लमी ते आके जांदा भनदा भनदा थाके जांदा канदा हो होँआ कितों मसीवत बानद की पर थोड़े धोड़े दिन बेपता हुंद आँदी रहनी चाहिए मुश्कल बंदी रहने चाहिए कोई नहीं कठनाई जीवन जी खड़ी रहे हुगें दे रहीमन भी पतन हूं भली जो धोरे दिन हुए रहीम जी पली क्यों पैदा की हो दा हुगें दे हित अन हित इस जगत मैं जान लेत सब को कौन हितू है कौन अन हितू है कौन मेरा अपना है कौन बगाना है पतल लग दे जा के पर खुन दी जदों को यह होजे हालात बनन ते गुर्गें साथ बच्चन ने जांको मुश्कल आत बने टोई कोई न दे लागू होई दुश्मना साख भी पाजख ले जिनने लोग की अपने साख केंदे हैं न भी है मेरे संगी ने साथी ने मेरी यह शाखावा ने मैं अब बच्चन दे सब नाठ जान दे कोई होर कंफ़ट बारों प्रवाइड करन वासते आएगा है पॉसिबल नहीं होंदा कई बार फिर एदे चे है कि बंदा फिर कंफ़ट के थो लबे उदली क्या गया कि रबदा नाम लए करतारते परोसा रखे आज दी दुनिया क्या जंदा है some sort of mindfulness exercises we should actually start doing meditation we should start doing scripture, recitation, reciting these activities can help us so दुख दी अवस्था जबंदा गेंदे पिए थे थे इस रूप बिचा आजया जाए गुरु बाबाजी ने क्या एक जीवन ही क्योंनी ऐसा अपना लेंदे जिदे विच जो सुख देतना तुझे अराध ही दुख पी तुझे तुझे आई जे सुख आवे ते तेरी अराधना हुए जे दुख आवे ते त्यान तेरे वेच होए ये दो चीज़ां जड़िया कंफर्ट ये अनकंफर्ट ये वस्थाया ये बाहर बदले अदले जो मरची होए पर अंदर दी दुझे दा कनेक्शन एक हार लेवल दे रहे एजड़ी बात गुरु महराज थे बियान कर देने जां सुख तां शहुरावे यो सुख पी समाल लेवे जे सुख या जे दुख या उदी ही समाल करनी है ओ दिन आली अपने आपनों जोड़ना है और इस लेवल दे विच आई दी दुनिया देख देया ते देचे है के जितना जादा सुखां दे साधन वदेने बंदे दी फ्रस्टेशन दा लेवल बंदे दा अनकमफर्टेबल फील करना उजजादा वदेग है आप स्पोस्सिंपली कर दिया बाद कैनेडा दे विच असी मोस्ली समर्दी वेट कर दे है मतलब यह थे योकि विंटर बड़ी हार्ष हों दी है लम्मी भी हों दी है बड़ी ते समर्दी वेट हों दी है पर समर्दे विच कुछ दो चार दिन ऐसे आं देने जिदे बड़ा मतलब हुमिड होंदा है बड़ा कुछ आजदा दिन ले लो थोड़ा जग्जामपल दे रूप दे विच इने दे विच्छी बंदा बड़ा मुर्जाया हुए तो बड़ा डाउन फील करना शुरू कर देंदा है उता कारन यह है किसी एक उस कंफट महाल दे इतने ज़्यादा आदी हो चुके है थोड़ा ज़ा सज्जे खबे हुंदा है सब्सक्राइब दे दे विच्छ शरीर जरूर उदी शिवरिंग हुएग यह काँप खाएगा सब चीज़ा होन की है पर मनुखी मान जेडाया जिन बाबा कभी रिजी ने क्या सी कहा मन ना डिगाए तनकाहे को डराई जो तो मन नहीं डिग दा फिर तनदा डरना भी काट जान दा फिर बाहर दी हाल हालात चेड़े ने उनना दे विच्वी बंदा अनकमफट विच्वी कमफट लब लें दा इतों फिर साड़े ली ते बहुत आइडियल पिक्चर है साड़े बज़रगा ने मतलब चाम तुसी चीज़े देखो वट्स ते डिफरेंस बिट्वीन जड़े खास करके कोई जवे छोले ने ते बदाम ने इना दूहां दे विच्च जड़े लेंटन सीड्स जड़े ने या एलमेंट्स जड़े ने इना दूहां ज़ फर्क करके देख लग किना फर्क है बड़ा फर्क है भाई दूहां दा सुआद तासीर बजार दे विच्च दूहां दी कीमत बड़ी डिफरेंट है पर जिना नो सिर्फ छोले खान नो मिले उना नो बड़ाम क्या हुण दा कारण की हो सकता है कारण हो सकता है क्योंकि नो उदे विच्च बड़ामा दा सुआदा आ रहे है एक्च्छ ल लेवल ते मन मंदल दी अवस्था थे आ गई है पता या संघर्ष या इस संघर्ष विच्च विच्च जड़ा आउटकम है वो बड़ावदिया निकलेगा क्योंकि इस खिते दे रहें दिया हुए लोकां दी हालत ते है पिर जे जीवा पत लथी जाए मतलब बे पती हो के जोणा मिल रहे है आसी का हुनेटलिस्ट पत वापस आ रहे है इज़त आ रहे है इज़त ये लहावर्दा सुबेदाल पूरा पंजाब सुबेख पूर दी पूरी कहलो एक पूरी स्टेट है पूर दा पूरा एक वड़ा मुल्ख खिता है उस दा गुवर्नर उस सिक रिजीम नूँ जिस दे वास्ते और्डिनस जारी किते गे बागी ने इना दू कट दियो मड़ दियो मार दियो इना वास्ते असी असी रुपेव ने सिरां दे मूल दिते जान तो एक दिन की आवे एक दिन आवे के कम कर दे है इवे तनी गम मुकणा आप आए ने नू नू नवाबी दी खिलत पेश दे है अपने वलो थाली दे विच पा कि उनू क्या गया कि तुसी जड़ी साड़ी ये थे मतलब स्टेट पावर या इनू शेर करो साड़ी ना लागे होर इज़त कि नू कहांगे कि कर्सियां मंग देने कि आउने मंग देने किआउ द calorie रोन देने कट देने इते हो स्पेशल ठाली जपाके लागे आउन देने पिपाई आप लेलो थुसे इज़त है पात है तो एसे पात सिदगार, बैसे इज़त सिदगार रिस्पेक्ट सिदगार पर जे बंदे नो अपने मान सन मान दाओ ख्याल नहीं रहागा तो बहुत लोवर लेवल दे आ जाएगा पिरे भी है एक या गया इन लोग का अधी होंद खतम हो जाएगी ये लोग मतलब जिस तरीक इन लगा तर दहाका बाद दहाका जैनो साइड चले आ ते मुक जाएगा सारा कुश वसी देख्या मुक या ते कुश नहीं पहला जो है सिखां दे पैंट जथे एक रिजाएं एक रिजीम दे दाओर ते उबरे फिर उनना दे विचो बारा मिसला उबरिया फिर महार जाने जी सिंग दी आमद हो गई फिर हो जे समावी आया जिन्हों वाक्य अची लोग की कहिंदे ने पिस सोनने दी चाल चाड़ जानी यो समा आया जो तो दरबार साब दी इमारत संगे मरमर तो सोनने जबन दी है तो पता लगता है कि जे तुसी असूल नात्मक जिन्दगी जीन दे हो ते कलेवल लूंदा आया फिर हो रंग देखो बस्ती वाद अपने चरमते है मतलब जिन्हों सी कलोनियल पिरेड कहिने है कलोनियजम कहिने है तो दे सब तो स्ट्रॉंग पावर जेड़ी है दुनिया जिदी मतलब चार्च पेरे जिदा डंका बोल दा सी का ब्रिटिश हो उते खड़ें जाके बिल्कुल सट्रॉई दे कंडे दे उते उनना दा दस्त पंजा हुंदा आया तो उनना नो उनना दंद खटे करके रख देने किना समा मतलब उनना पूरी तरह पेश हुंदेने सूथ बंदरे दी मानसक अवस्थाते जिन्दकी दा मकसदो कलियर है यही सिम्रन है सिम्रन ही आहसास करांदा यहाँ जोग चल रहे है पर हमें अनकमफट है पर हमें कमफट है गया अप इस तो अग्गे जाना है इस अवस्थाते अंदर फिर भी है जैसी सुखते हाल हालात भी देख दे हागे हैं स्पोज माफी चाहांगा मैं अजसी अबरीजिनल क्यम्यूनिटी नो देख दे है कैनला दे विच मतलब बच्चे आं दे जिड़े ने ग्रेव जार्ट सलब रहे नहोजी चीचां हो रही है लोग कह रहे है ने चले ते पास सी गा मैं के इना प्रेज दे विच जिड़ा वड़ा क्राइसिस या वो क्राइसिस या लीडरिशिप दा इन इस सारे किम्यूनिटी दे विच तो क्राइसिस दा कारण होन करके पीन वास्ते पानी नहीं स्कूलिंग नहीं है प्रॉपर जड़ी है है जिन्दगी दी प्रड़क्टिविटी कट दी है गुरु बाबा जिनिस करके क्या सिगा जो सुखिया ताम ये अपने पैर ना चड़ी ताम ये जमीन ते रही करतार मुचे ते रखी एदे बाबत उलामा लिखदा है वो कहिंदा है कि जे आश में यादे खुदा और तैश में खौफे खुदा जे आशो प्रस्तगी है फिर फिर खुदा दी याद रहे जे चार्च पिर सब कमफर्टेबल चल रहे थे जे तैश में चाह जाएं कि ते मतलब वो हो जी अवस्था चाह जाए उदो उदो खुदा दा खौफ रखी मन दे विच भी पाई खुदा वेख रहा सब उस रूप दे किसी तरीके दिनार में उस रात उ पटकना नहीं चाही था गुर्मत ने समझाया जां सुखता शहुरावे यो जे सुख है शहुदा रवन होई दुख पी संभाल ले होई जे दुख दी अवस्ता है तम ही संभाल होई होई नानक कहे सियानी है यो कंत में लावा होई नानक गुरु अंगत सहाब नानक जो दे उस रिप्रेजेंटिटिव दिरूपच बात कर देते कहीं दे ये बात कहे सियानी है हे सियानी जीवातमा एक काउंशनस जो बड़ी क्लेवर माइंड़ हो चुकी है जो क्लेवर नस देंदर क्रिफ्त है यो कंत में लावा होई तेरी सियान अपने लाव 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 नहीं होना जे तु दुख सुख दुना अवस्तान देविच उसे अकालपुर्ख वह गुरू ते नहीं अपनी साच बना के रखेंगी तां तेरे मुक्तिया तां तेरे असल विच मलाव होएगा यह है का स्लोक अगे पौड़ी है हो क्या साला ही किरम जंत वड़ी तेरी वड़ी आई अब देखोगे पूरी वड़ी आई किती अकालपुर्ख वह गुरू ते उदे गुनगान की ते पौड़ी याँ शलोक अच पूरी ते पूरे चना होन पूरी होना लिए गुरु अंगस साब गुरुमर्दास साब इनो पूरी कार रहने ते एक्जक्ली बात की होरी ए बात अप मुसली पौड़ी याँ नो पड़ो खीर ते आजओ खीर ली पौड़ी ते जी मैं असा की बार पड़ देया चो तो लास्ट उदा स्टेंजा पौड़ी पड़ देया वड़े कियां वड़े आईयां किछ कहना कहन ना जाए ये थे बचना रहा है वड़े कियां वड़ेाईयां किछ कहना कहन ना जाए सो करता कादर करीम दे जिया रिzk संबाहे साई कार कमावनी तुर चोड़ी ते ने पाए भाई ओधियां वड्याईयां की कितियां जानगी है साड़े कोल ते उन्ही जबान नहीं की साड़े कोल ते उन्ही ताब नहीं साड़े कोल समर्था नहीं उन्हें दिछ गुर्मत सनुए समझा रही है सड़ा अल्टिमेट गोल रबदियां वड़ियां कलियां करना नहीं है गा उदे कले गुनगान करना नहीं है गा सदा अल्टिमेट गोल उन वड़ियां देयां सलाओं देयां मनुखी जीवन विच गुना दी आमद लेके उनी है जे सिफ्त सला करतार दी करदा यां करतारी रचना दी करदा उदे गुन मेरे जीवन वी चो रिफलेक्ट नी ओरे थोड़े बोते फिर महराज ने बियान भी कर दिता क्या पढ़ी है क्या गुनी है क्या बेद पुराना सुनी है पढ़े सुनें क्या होई जो सहज न मिले उस होई हरका नामना जब उस गवारा क्या सोचाएं बारंग बारा पाई अंधियारे दीपक चाहिए एक बस्त अगोचर लहिए बस्त अगोचर पाई कट दीपक रहा समाई तेरे जीवन दा अमले है अंधियारे जीवन अग्यानता है अग्यानता दे विच फैसले हुन देने अग्यानता दे विच बंदा तुर्दा ठोकरा लग दिया जिरी दुख सुख दी अवस्था या कमफर्ट अनकमफर्टबल होना इस मदर नेचर दे लाद यंदर में जमें बिंती कीती मौसम है कदी हार्श गर्मी है करसानी जीवन नड़ सी लोग जुड़े हुए आया जाब दी फिजान दे विच्चों एते भी थोड़ा बोता देख दे आले दोड़े करसानी हुं दिये ना मुलखा दे विच भी लोग का में मेंस्ट्रीम इच लोग कर दे पर देखोगे जदों जी विच्चों ना लग रहा हुथे या पहिलना पिछे कनक पाक रही सी लोग की कनकान गा रही सी गे उस हार्वेस्टिंग दे सीजन दे विच्च आप देखोगे किन्नी गर्मी हुं दी है उन उस गर्मी दे विच्च करसान वसाकी कदों मनाई जान दी है जो बिल्कुलैंड गर्मी जोबन वाले पासे वदरी हुं दी है उन्हों चाह हुं दाया मजबी फिजान देवे चोचे के देवे पंगडे पाये जान देने ये दा माइना की है क्योंकि गर्मी जेड़ी है गर्म रुद जेड़ी है मौसम दी गर्माईश और दुख देन दी बजाए सुख देरी क्योंकि उद्ध का फैदा आ रहे है मनों कुछ फसल पक करिये मरी जे गर्मी दी रुद मेरे वास्ते फाइदे मन देया साहब ने क्या आसाड कला तपंदा इस कर गे लिए क्योंकि आसाड या जीवन देविच दुख सुख ये ते अपने आप देच बड़ी बड़ी सोगा आते है जिना नूँ सुख विच के ते रब बोलदा है दुख होंदा है याद रह जानदा है और काल पुर्ख भेगर दुख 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 जीवने चाह जानदा है एक छोटा जीए इनसीड़न देगडे करके वाटी वाइंडप कर देना जो खी वड़ियां ही ने उती इंञा करनी या स्थुख दियां ही करनी ने उती इज़िए पाद करी जैननी मान सिंग चाहर जीजी ने बड़े डिस्कॉजर सही सठकर देजिंज बुलारे कमाल दे से एक जगा बियान कर दे और कहें दे कि जो तो मैं किदे दिली तो नंगना हूँ तो अक्सर यह हो ना कि एक वरी जे मैं मंगला साभ हादरी परके गया हूँ कि तो पंजाब तो बार जा रहा है शेगा दिली और नंगना हूँ जो तो वापसी पंजाब दी की ती फिर सीज गंज हाधरी पर के जाओ वाँगा ये रूटीन इसके सम्दा बने आ सीगा बड़े-बड़े बुलाड सीगे बड़े-बड़े स्पीकर बुलारे सीगे उननों ते संगतां अकसर सुनना पसंद कर दिया सीगे उन होया की मैं जो हैगा है गुर्दवारा बंगला साब कथा करने वास्ते गया ते कुछ सत्संगीजदे मेरे ऊन जोड़े में कथा कर जाना जुरूर ऊना एक बड़े पदर पुरुष बड़े जेनरल परसनेलिटी उनने उत्या के हमेशा जो तो कथा होनी हो तो सुननी इस वार की होया मेरी दो दिन दी हाजरी हो गई ते वो आए नहीं बाहिए चांस की थे मेनों वैसे आम करके गलनी सी अखर दी मेरे उनना बारे ख्याल गया ते मैं हैड़िगरंथी साहब नो पुछिया मैं क्या हो सजने थे सुन दे हुंदे सी वाजिकल हुंदे नहीं ठीक नहीं ओ कहीं दे भी कहल लेया भी वैसे आम करके साथ संगी नहीं सी गए ज्युद holler क vive थे तो सी अंदे सी ती ओ जरूरा यह वाजी पता करा दे नहीं तो सी पुछ आ स्पैसिफिकली वो खेर पता कराया तो कहलेंगे जी वो बिमार चल दे नहीं कि अन्यमान सिंग चाहर के इंदे ख्याल आया या ते पुछ देना जिवन पुछ लेया है ते पता लगा कोई तबीएट ठीक नहीं इनसानी फरज है मिलन क्यों ना चाहिए था के इंदे फिर स्पेशल मिलन वास ते गए मिलन वास ते गए वाक्य ची तबीएट खराब सी थोड़ी बुदी गल हो रही है पता लगा ये थे यूनिवस्टी ची प्रोफेसर ने बड़े पड़े लिखे ने दो चार गला हो रहुए या ते केंड लगे और ना ने दस्या की मैं कोई सिख बलीवर नहीं है गा मैं थे अतरमी बन्दा है मतलब जिन्हों कहा है लोग की मैं तरम दी प्रैक्टिस नहीं करता सिखी दी बिल्कुल प्रैक्टिस नहीं करता एथियस्ट है गा तो अड़े बोलना बड़ा चंगा लागता है तो बोलन दी शैली तो बड़ा पर बावस सी इस करके तो अनों सुनन नहीं जाना सी इसे करके तो अनों कदी मिस नहीं किता जो दूसी आये थे अच्छा खैर दो चर गला हुई या प्याला चाल यान दी चापी थी उतो बिदाई की लाइन लगे मैं क्या पी गल्ले आए गुरु हारकिशन साब दे स्थान ते मथा टेके ओ पर वारस मेत जाके महराई दे चरना चरदास करे ओ दुख सुक जीवन्दा सफर दे संगी हुंदे ने पर फिर भी कष्ट आये कटे आजाये चंगा लगदाया गुएंदे जिदेगल हुई वो मनुझ जवाब देके कहन लगा वो शक्स कहन लगा या इमे चूटी तसली नीदस दिन्दा दोना मैं अ कम नी करना कुक करना गुरु के करदा मैं बोले आ तबिदग समय अपनी जाचे नंग गया मैंनों भी पोल पल आगी चीज का कटना काफी समा हो गया मैं नंगरे एक वरी फिर दिली तो ते सीस गंज गुर्दवारा साहब मेरी कथा है नो ते कथा कर रहे हैं अज़े को दस कमिन्ट कथा कर दें हुए और कई कहिंटे लगातार बोल दे सी गए ते किसी ने जिकारा चाड़ता ठीक है जी जिकारा हो गया फिर को दो-चार मिट बोल ले फिर जिकारा चाड़ता मतलब और उस दिन के एंदे कथा कटते जिकारे जादा होए ते जिकारें ते अवाज भी एक की बार बार आवे घर कथा समापत हो ये मैं उत्रे आते सेवादार नो पुछिया मैं क्यों जड़ा इतना ती पर बरागी होया सी अज़ संगत देच सुरोता उसाथ संगी ज़नु बलाओते सही इनने जिकारे अद्द होगी तुसो मैं अनौसमेंट भी की ती बास होगया जिकारे बहुत होगया उन गल भी सुनौ ओ हो कहिंदे जिक तुसा तुसी होनु की मिलना तो अडी उडी कर रहें बार खड़ा उन अच्छा उप मिलनवास्ते गए जो अखा मिली यहां तो पता लगए तो ही प्रॉफेसर है जिनु कदे करे मिलनवास्ते काई से कोटके कल वकड़ी पाली तबीयत की वे जान तो बाद कई दिन बतीत हो गए होई फिर मन में जो ख्याल आया इतने सियाने बंदे कारवी आए आखे कैके भी गए फिर भी गलना मनी बस किन्दे फिर ख्याल आया चलो कोई ना उठे है जप्टी साओधा पाठ कीता है एक दिन गुरद्वारा साब चला गया को चंगा फील होया पुर जो ताप संताप बमारी से हो ते चली गई पिछे पिछे ओपफिए चाड़ गई संगत चाड़ गई बहुत सारा विश्वास चाड़ गई ते इंतहाद ही खुशी चाड़ अच्छली यही है जो बंदा दुख सुख लो इस रूबच देख दा ना वड़े दिया थी वड़याई कर देयां, बंदे दे जीवन दी अपलिफ्टिंग हो जाए that is the गुरमत concept महराज के दे बागि साधे वड़े वड़े क्या होने वड़ा नहीं हो जाना साधे छोटे छोटे क्या होने छोटा हो जाना गुरु साहब दे पावन बानिदास बहुत crystal clear message है पगत हीन नानक जे होएंगा तक खस मैं ना होना जाई मैं पगती तो वहीना होके तर्तीते मर जाँगा मैं रबदा ना लवना लवांगा तो मतलब रब मर जेगा ऐसा कुछ नहींगा वो अपनी होँद अपने आपतों रखता है उदी मानता अपने आप दे वेचेस करके साहब कहिंदे मैं उदी याँ वडियाईया की करांगा मैं उदी स्तुती की करांगा आज भी बचन लिखेया हौँ क्या साला ही किर्म जंत किर्म जंत मिटी ते तुर्या होँदा कीडा सानु दिस्ता ऐसे कि निया कीड़ा किर्म है वबाजी कहिंदे जे पूरे गलोबल चात मारोगे असी तर्तीदी चमडी तो बद कुछ भी नहीं किर्म ही है तर्तीदे होर की है बंदे दी होंद मिटी दे नमिंदे आ क्या है मिटी की सलाहेगी उस नूर नू जिड़ा जर्रे जर्खेज होके जीवन दी पूरी तस्वीर नू उस रूबे स्रिजदा है क्या हूँ क्या सालाही किर्म जन तो वड़ी तरी वड़े आई तरी वड़े आई तरी गलोरी जड़ी है वो ब्याउंड एक्स्प्लिनेशन है फिर क्या तू अगम दयाल अगम है आप लेह मिलाई बाकि जो तरस भी करे न अगम है इंद्रियां दी पहुचतों परे यह अखानाल नहीं देसता कनाल नहीं सुनदा बाओ दिखता दी पकड़ देविच इंटलेक्ट दी पकड़ इच इंटलेक्ट ते ग्रेपिच तू नहीं आउनदा पर जो तू तरस्द करन ते आवे ते सब ना हून दे बावजुद भी तेरे प्रती विश्वास पका हो जाना अंदर इस करके क्या तू अगम दयाल तरस्दा का रहा है अगम हैं आप लह मिलाई जो तू मदद करन ते आवे आप मलाब भी करा देना अपने आपे दिनार मैं तुझ बिन बेली को नहीं तू अंत सखाई है करतार मेरा तेरे तू बिना सखा कोई नहींगा बेली कोई नहीं बेली बेली पंजाबी जालाफ वज़े बड़ा प्यारा जिदा शर्वाज बचना ऐसी न कि किसे ही कोई कोई मंज न माने ये कुटो जिदा जिनु जाहिब ने किया जांका मीत साजन है समिया तिस जन को का का की कमिया जिदा सजनों बढ़ गिया न उन फिर कमी कोई न उदे जीवन दिछ हर मरहले दे विच हर पड़ादे विच उदे चड़ दी कला है उनु सहीब ने बयान किता है कि मैं तुझ बिन बेली को नहीं तू अंत सखाई ते खीर सखा तो ही है जिदे कोई नी निबदा उदे किन निकरतार ता नाम निबदा है जिनु सहीब ने इस तरह मी बयान किता बाणी ते जहमात पिता सुत मीतना भाई मन उँहा नाम तेरे संग सहाई मना उथे भी तेरे मन दा साथी उस सखा अकाल पुर्ख वह गरुदा नाम ते उदी होंद है उदा उस रूबच यापन है जो तेरी शरना आगती ते लें छड़ाई जो तेरी शरना उदे ने उन्हानों तू छड़ा लें नाया बात हो इसी सुख दो तो कमफर्ट अनकमफर्ट दो काल ले आए जिवें जिवें बंदा जीवें दा तवाजन बदल दाया सोचां दे मंडल बदल दाया ओही लोग छोटियां छोटियां मुश्कलां तो कबरा आके डर जान वाले रून वाले वरलापन वाले जो दो एक हो जी हालाताँ पहुँच दे जो ते करतार दी होंच साक्षात सुर्टे चाजन दी फिर फिर पहाडान वी मत्हे लालें दे ते अंदर दुख दा बिलकुल जर्रा भी ना होंदा मतलब जीवन एक ऐसे लेवल ते आ जान दा उदी बात गुरु साब ने कीती जो तेरी शरनागती तिन ने चड़ाई नानक वे परवाँ है तिस दिलना तमाई बाकी पाई वे परवाया उन्हों कोई परवाया नहीं उन्हों मनने ना मनने कोई उन्हों तमाने की बिलकुल भी यह नहीं कि उदी असे उदी स्तरीफ करांगे चापलू सी पसंद करदा हुआ बाजी के ने ना ए वड़े आईतिस करके आए तक कि मान दी दुनिया चंगेरे गुणा तो रबी गुणा तो प्रबावतों के रबवर्गी हो जाए यह मुख जी वन्दा आशा है यह थे इस मुच्छी सुही की वार समापत हुंदी है अगले रे इस तो अगले बचन जोने उपक तरचना है उपरारंब हो रही अजदी विचारों दे समझ करांगे अज वास्ते हिथे इस मापन पुलांगल तिया ना च्तारे हो टाड़ी वी राहे ने अगले सेवाव करनगे करसानी संकरिशनल जूज रहे माई पाई दी सफलता दी अर्दास्ते नार समापती है वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की फत है